तो सद्गुरू, सर्जन शेल मागज एटले शूँ? ओ तमारे केटलों मोटों जवाब जुएचे? तमें इच्छों एटलों मोटों? जुँँँँँग्रेजी शब्द माइंड कशू कहतो नथी ते बस एक सामने शब्द छे जित दिमाग शूँँँँछे, तेना विवित परिमाणों समझावतो नथी दिमाग एटले आई बेसी ने कशू करी रही होए, फक्त ए नथी दिमाग जेओ कशू होतूज नथी योगिक संस्कृती माँ दिमाग जेओ कशू नथी एक भौतिक देह चे, एक मांसिक देह चे करण के तमें जारे अत्तेरे जेने दिमाग कही रहा चो ते स्मृती अने बुद्धी चातरियनू चोकस मिश्रन चे तमारा शरीर मां स्मृती चे तमें कल्पना करीशा को ते करता वधु स्मृती जो मारे फरीवकद तमारा सुधी पोंचवानु होए, हूँ तमारों चुनाव करेश नीशंक पणे तमने एई याद नहीं होए के तमारा परदादी ना परदादी केवा देखाता हाता पन तेमनु नाग, अध तेरे तमारा चेहरा पर बेठुचे तमने कोई बाबत सभान पणे याद नथी रहती, पन तमारू शरीर सोटका याद राखे छे तमारा दादी 10 पेडी पहला केवा हता, ते तमारा शरीर ने हजी पण याद छे मस्तिश्क औने बहुत दिक प्रक्रिया तरफ नो आ समग्र जुकाओ के पल्टो युरोपियन उपज चे त्यमने विचार ने घणू वदारे महत वापियो आम थयू करण के तेवो वर्चस्व धरावता समाज हेटल जीवता हाता धर्मी करीते वर्चस्व धरावतो समाज जया तमे कोई पुस्तक माँ जे लख्यू आई तेसे वाई बिजू कशुपन विचारी शक्ता न थी नेतर तमे जीव थी जशो तेवो लामबा समय सुधी आरीते जीवया तेना कारणे जयारे तेमने विचारवा अने जीववा माटे नी व्यवस्ता करवा माटे थोड़ी सोतंत्रता मली त्यारे तेमने तेमना विचार ने अतिशे प्रसिद्ध करवानू शरू करियो चालो आपने विचार नो संदर्ब समझी है तमे जे डेटा एकत्रित करी चुक्या छो फक्त तेमा थीज विचारी शको छो तेनो अर्थ ए कि तमें कशू नव विचारी शकता नथी तमें तेने पूना उप्योग माल ही शको छो तमें तेने नवू सोरू पापी शको छो, तमें तेमा फेरफार करी शको छो, अने तेनू मिश्रण करी शको छो पन तमें कशू तद्धन नवूज नथी विचारी शकता कहींक नवू रजू करवू ए वैचारीक प्रक्रियामा नथी, ते केवल भुतकाल रिसाइकल करी शके छे तेनो अर्थ एक है, जो तमारी जात विचार प्रक्रियामा समर पित होए तमें विचार प्रक्रियानों संग्रह करता हो तो ए सुनिश चीच छे के जीवनमा कदी पण कशु नवू नव बने तो विचार ने आरेते प्रसिद्ध करवानी जरूर न थी आथीज आ संस्कुरती मा विचार ने कदी पण महत्वा आपवामा आव्यू न थी तमें जे विचार चो ते तमारों मनोव विचार ने कड्रामा चे आपड़े तेना विशे वधू विचार न थी करण के ते तमारों ड्रामा चे तमारों नाटक तमारा माटे महत्वा प्रूना चे बीजा कोईनू नाटक तेना माटे महत्वा नूँ छे दरेक व्यक्ति विचारे छे के तेमनू नाटक ब्रह्माननू सवती महत्व पुर्ण नाटक छे आ दरेक व्यक्तिनो स्वानू बहुँचे करण के तेमनी ओलक तेमना मनोवेग्नानिक नाटक साथे वनाई गई छे आ मनो विग्नानिक नाटक तमारा जिवननु स्वरूप नक्किना करवू जुईए कारण के जिवननी प्रक्रियानी तुल्नामा आ केवड एक नानी घटना मात्र छे जिवन ए बुद्धी ती गणी घहरी होशियारी छे योगिक विवस्ता दिमाग ने सोड भाग तरीके जुए छे ए सोड भाग ने वधू विभाजित करवामा आओता ते 84,000 भाग थाए छे पड़ हवे जो हूँ 24,000 विशे वाद करू तो एक विभाज गेवो छे जे कहे छे ना तो हूँ तेने चार बनावेश हूँ एशी दूर करू छो बराबर हूँ तमारी साथे तटस्त बनी रहो छो मत्र चार, चार मुणबुद भाग, एक छे बुद्धी, जने आपने आधुनिक विश्वों मा, आजनी दुनियां मा, बिन जरूरी रिते, बुद्धी ने अतिशे महत्वा आपी रहा छी है, अने ते बद्दल आपने बहु आकरी किम्मत चुकवी पडशे तमे एवी जिग्यां पोंच्छो, जयां तमे बदूद जानता है सो, पन तमे जीवन ना महतो विशे कशूद नहीं जानता हो, साचेच, आजे तमे जोशो के बाड़ा को साथ्या थही रहो छे प्रतम वकत आप एडी, तमे जोशो के दस अग्यार के बार वर्शना बाड़ा को, ते वो कंटाल हीला लागे चे जयरे तमे दस अग्यार वर्शना आता, त्यारे तमे नहता जानता के कंटाल वेटले शूँ जीवन तो होवू औने फरवू अत्यनत रोमान चे खतूं तमे दस बार वर्शना बाड़ा को ने जोशो, ते तमाम कंटाले ला जानाए चे करण के तेमने ब्रह्मान ने तेमना फोन स्क्रीन थकी जोई हुचे ते वो आब अदू जाने चे अने खास करीने पस्ची मी देशों मा तों आट-दस वर्शना बाड़ा को मा थे ही रहुचे ते वो साचेज कंटाली गया चे तमे स्कूल बस मा जोशो, ते वाम बेसी रहा हुआई कंटाली गयेला करण के बार वर्शनी उमरे पहुचवा सुधी मा तमे एक लव अफेर करी चुक्या चो तमने ब्रेक अप खबर चे तेमा थी बाहर के अमा वो ते खबर चे तमे आलकोहल नो स्वाच चाकी चुक्या चो तमे आज जोयू चे जो आज संस्कृती यथावत रहे हुआ आगा ही नती करतो आएवू चे जे थवानू शरू थही गएवू चे तेहू जोयू रहे हो चो आगा मी पच्चास के स्वा बर्शना समय मा जो 25 ती पच्चास टकालों को आत्मात्या करे तो तमने नवाईना लागवी जोयू ये कारण के जीवन ने थोड़ो उल्लास जोये चे जो तमने अनुबहवीना अधळक माहिती मड़ी जाए तो ते उल्लास जतो रह शे अने जानवानी खोटी भावना तमारामा अत्तिनत सजड थी जे शे विचार शक्तिनू आ जोखमी पासू छे कारण के समझदार व्यक्ति दरेक बावतनू सुक्सम परिक्षन करवा मांगे चे बुद्धी शक्ति छरी जेवी चे चिटली वदू तिक्षन तिट्टी वदू बहतर ते विच्चे दन करीने जानवा इच्छे चे सुक्सम परिक्षन केटलीक बावतों मांटे कारगतनी उड़े चे पन जीवनना तमाम पास आओ मांटे नहीं जो तमें साच्चे जानवा इच्छता हो गरीब देड़को तमने आच्चे ने ए गरीब देड़को जेना पर तमें जुलम गुजार्यो तमें आजे तमारी माने जानवा इच्छो छो प्लीज एक धारदार छरी लावो विच्छे दन शरू करो तमें तेना विशे बधुत जानी लेशो लिवर, किड़नी, रदय फुन तमारी पासे हवे माता नहीं होए तो तेने छुटू पाड़ीने जीवन न जानी शकाए छुटू पाड़ीने तमें भवतिक बाबोतो विशे जानी शको छो तमें जीवन ने टुकड़ाओमा विखेरी ने जानी शको नहीं परन्तु बुद्धी शक्ती नू आ स्वरूप छे समगर आदुनिक विज्णान मानव बुद्धी शक्ती माथी जविकास पामियो छे ते टेक्नोलोजीकल लाब पूरा पाड़तो होवा थी तमें तेनी विरुद दलील करी शको नहीं कराण के लोको तमें जानो छो तेमना विचारे तेवो विज्णानी ओछे विज्णान न जानता होवा छता तेवो पस आइफोन ने माने छे तेमने एम के तेवो आग करी शके छे एटले तेवो विज्णानी ओछे ना टेक्नोलोजी बराबर छे ते गणी आराम दायागता आने सुवी दहो लावी छे पन ते आपना माटे जीवन नहीं लावे तो बुद्धी शक्ती आवी छे बुद्धी शक्ती शेनी साते ओलखाये छे आने शुँ राखवा मा आवियो छे शुँ तेने पकड़ी राखे छे किटली स्थीरता साथे तेना आधेरिश ते उप्योगी निवडशे तो दिमागनों आगामी परिमाण प्रथम परिमाण बुद्धी तरीके ओलखाये छे बिजू अहंकार तरीके ओलखाये छे अहंकार नों अर्थ अहम नती थातो तेनों अर्थ थाये छे ओलख तमें जेपन ओलख दरावता हो तमारी बुद्धी शक्ती फक्त तेनी आसपास कार्य करे छे सरण छे, जो तमें फक्त रास्ट्रती ओड़ खाता हो, जो तमें कहो हूँ एक भारतिय चो, तो बदूज भारतिय तमने सुन्दर लागे छे, जो तमें सरहत पार करो अने तमें कहो के तमें अन्यकशुक छो, तो ते बदूज तमने सुन्दर लाग छे, तो तमें जेपन बुढ़ की सुधले हैं सिस्कूर है को आदधा था परहिए ऐख वी मानुकिशक नकेट के पीडा बस आज छे तमें नथी जानता कि आप बुद्धी शक्ति ने केवी रिते तमारा हात मां योग्य रिते पकड़ी राखवी रोजे रोज तमें स्वयमने इजापन चाड़ी रहा छो तमाम पीडा स्वह सहाय पर छे कारण के तमारू पोतानों दिमागज तमारी साथे स ततत आउ करी रहूँ छे जे पन थैउ होए लोको पीडाए छे कोई पन मार्गे तेओ पीडाए छे बुद्धी शक्ति ने पकड़ी राखवी तेओ नथी जानता जो तमारी पासे अलस्यानों दिमाग होत तो तमें घणा शानत होत हाँ बुद्धी शक्ति ने तिक्ष्ण घटाडवा माटे तमें घणा बदा मार्गो अजमाओ छो मध्यपान नशिला द्रव्यो वदू पड़तु खावू तमाम प्रकार ना कार्यों करीने तिक्ष्णता दूर करवा माटे कराण के या चीज वेद ना पहुचाड़े छे ये दुख पहुचाड़े छे इड़ला शरीर स्मृतिनू वहन करे चे तो ते मनो माया कोश कहवाये चे श्मृतिनो मुट्टो कोथलो चे आ स्मृति विवित कोथलाव माँ चे किटलाकलो कोई स्पस्ट ना पाडे चे ते ध्यानमा रागता आपने आ तमाम विगतों मा नहीं पढ़िए ते ओ दिमाग धरावा तो दिमागनू चोथू परिणाम चित्त तरीके उलखाये छे। चित्त नो अर्थ थाये छे। शुद्ध बुद्धी शक्ती। ते स्मृत्तिती वन स्पर्शी छे। तेनामा कोईपण प्रकार्नों स्मृत्तिनों कोई आउश न थी। ते केवल परिशुद्ध बुद्धी शक्ती छे। जो तमे आने स्पर्श करो। तो पच्छी। तमे जैने सर्जननों स्त्रोत कहो छो। तेना सुधी पहुँच्छो। करण के तमारी अंदर तमाम प्रकार्नी बाबोतों भर्वामा आवी आशे। इश्वर आ छे, प्रेम छे, करूणा छे, कुरुपाळू छे, आव वो बदू। कुई आवो। आ स्टेजनी धार पर उभार हो। तमे इच्ता हो। ते तमाम प्रात्ना करो आने पड़ी जाओ। मारे जो हूँ छे के तमारा प्रत्ते कोई करूणा दाखवामा आवे छे के? पछी हड कू भांगी जाए छे, मारे तपास हूँ छे बराबर आव दू उपजावी काडवामा आवी छे कराण के व्यक्ति गमेते चीज थी वन्चीत होई ते इश्वर्ना तेना विचारने काराने थाई छे, तेम ते माने छे भगवान अंगेना तमारा विचारो फक्ते इटला माटे आवे छे कराण के तमे नथी जानता क्या सगलू सर्जन के विरीते थे थयो? तमारी पासे जवाब नथी? आथी तमें उपज्यावी काडियो छे तमें मानवी छो, आथी तमें कयो एक मोटों मनुष्य त्यां उपपर बेटो छे ओ, त्या वदू के विरीते करी शक्ये छे जो कोई ये पूछियो, तेने 10 हाट छे तो तेके जे सरजननों स्त्रोच छे मारों के बिजू कोई कहये नों विश्वास न करशो सरजनना एक आउँश पर ध्यान आपो, बस एक फूल लो तेना पर ध्यान आपो एक पांधडू, केक अणू, केक किडी उपर ध्यान आपो तमें जे जुओ छो तमें कल्पो तेना करता घणी वधारे अ साधरन बुद्धी शक्ती चे हाँ परुन्तु तमने कोई ये ना कहिऊ इश्वर बुद्धी शक्ती चे परुन्तु आ संस्क्रूती ये घणी बदी रीते तमने आ कहिऊ चे तेमने तमने चिदाकाश, चिदंबर औने अन्या घणी बाबोतों विशे कहिऊं जो तमे चितने स्पर्शों छो तो समगर अस्तित्व तमारू थाई जाये छे जाणवाजीव होए ते तमाम अहीं जी छे करण के तमे सर्जनना स्त्रोत नी प्राप्यता धरावो छो तो तमारा दिमाग ना आ चार परिमान छे दुरबाग्ये आधूने एक शिक्षन मातर माहीती पूरी पाडवा पर अने बुद्धी ने नौंध पातरा रिते तिक्ष्णा राखवा परज भार मुखे चे बदू थाई जवानू छे ना सम्रुद्धी के कल्यान माटे तम्या पृत्वी ने नस्ट करी नाक्षो अथवा पची तम्ये बीजाग्रह पर जही पहुँच्छो अने त्या फरी पाच्छो तमारू कारिय शरू कर्षो पड़ सम्रुद्धी का तुमी थाई जो कल्यान करूब तो तमारे आनी अंदर सहिट कुंदा उतरूँ पच्छाई अने था नहीं